हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम नंबर एनालॉजी के लेटेस्ट पूछे हुए क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये आपके 27 क्वेश्चन है। ये जो सारे क्वेश्चंस हैं ये मैंने SSC JE जो अभी 2022 के आंसर की आई है वहाँ से लिए हैं और आपके ssc cgl 2022 के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आप सभी को ये क्वेश्चन पहले खुद से करने हैं। इसकी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो पहले खुद से ज़रूर करना या मेरे साथ साथ यहाँ पे पहले खुद से सोचना लॉजिक, उसके बाद इसका सॉल्यूशन देखना, इसका आंसर देखना। मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको ये क्वेश्चन कैसे करने हैं। यहाँ पे टोटल 27 क्वेश्चन हम करेंगे और ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। तो क्वेश्चन क्या है आपका? क्वेश्चन ये है, select the option that is related to the third term in the same way as the second term is related to the first term and the sixth term is related to the fifth term. ठीक है, ये लिखा गया है। हिंदी में क्या है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरी संख्या, जैसे दूसरी संख्या पहली से है और छठी संख्या पांचवी से है। तो आपको क्वेश्चन समझ में आ गया। तो सब क्वेश्चन आगे ऐसे ही है, ठीक है। एनालॉजी का सभी को पता है कैसे करना है। मैंने आपको बताया आप क्या यहाँ पे देख सकते हो। आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे स्क्वायर तो नहीं है, स्क्वायर के आसपास नंबर तो नहीं है, क्यूब तो नहीं है, क्यूब के आसपास नंबर तो नहीं है, नंबर के नज़दीक आप जा सकते हो, मल्टीप्लाई करके जा सकते हो। आप ये देख सकते हो कहीं पर मल्टीपल तो नहीं है, ठीक है। आप डिवाइड करके देख सकते हो, ऐसा भी हो सकता है कहीं आप डिवाइड करोगे तो एक ही ऑप्शन आपका मिलेगा, किसी एक नंबर से डिवाइड हो रहे होंगे। आपको यहाँ पे टेबल याद होनी चाहिए, आपको फैक्टर करके भी देखना है कि कहीं फैक्टर करके देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा क्या लॉजिक है। आपको ये देखना है कि नंबर के बीच में गैप तो नहीं है, और आप डिजिट सम करके देख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें मैंने बताई हैं। अभी जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपके माइंड में जल्दी से वो लॉजिक आएंगे। अगर आपको कुछ नया लॉजिक यहाँ पे दिखता है तो उसे नोट कर सकते हैं, ठीक है, ताकि बाद में आप देख सकें कि हाँ ये लॉजिक मुझसे पहली बार में नहीं हुआ था। तो पहले आप सभी क्वेश्चन करना, 27 देखना आप कितने क्वेश्चन इसमें से कर पा रहे हो। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो गए, कोई क्वेश्चन नहीं होते हैं, 3-4 क्वेश्चन नहीं होते तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको आप कर लोगे एग्जाम में, ठीक है। कहीं हो सकता है कि अगर अच्छा क्वेश्चन आ गए तो उसे आप लास्ट में अटैम्प्ट कर सकते हो, ऐसा भी है कि आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन हमेशा नहीं। तो प्रैक्टिस आपको ज़रूर करनी है। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहले आप देखोगे दो का दो से है, आप देखो यहाँ पे क्या पैटर्न हो सकता है। आप देखोगे छः सा छः का एक सौ अट्ठानबे से है। अब मैंने आपको बताया बड़े नंबर पे तो आप क्यूब स्क्वायर करके जा सकते हो। अगर मैं यहाँ देखता हूँ छः से एक सौ अट्ठानबे में, तो कहीं ना कहीं मुझे क्यूब स्क्वायर करना होगा। अब स्क्वायर करूँगा तो 198 पे नहीं पहुँच पाऊँगा। अगर मैं यहाँ पे ये करता हूँ छः का क्यूब करता हूँ तो मैं 216 पे पहुँच गया, जबकि मुझे 216 तो चाहिए नहीं। अब मुझे 198 चाहिए, तो मैंने कितना माइनस किया, मैंने यहाँ से माइनस किया आपका 16 2 18, मैंने 18 माइनस किया तो मुझे 198 मिल गया। अब आपको ये सोचना है कि ये 18 या तो फिक्स नंबर हो सकता है या आपका क्या हो सकता है, आप ये भी तो बोल सकते हैं ये 18 क्या हो सकता है, 6 का 3 गुना हो सकता है। तो अब ये सेम पैटर्न आपका यहाँ भी लगना चाहिए पहले वाले में। आप देखोगे क्या किया, 2 का क्यूब आप करते हो तो आपको 8 मिलता है। अब 18 तो माइनस होगा नहीं, लेकिन मैंने बताया ये क्या हो सकता है, दो का पहले नंबर का तीन गुना, तो यहाँ पे आप दो का तीन गुना छः माइनस करते हो तो आपको दो मिल जाता है। तो आप ये कह सकते हो दो का तीन गुना है। तो सेम इस तरीके से आप इसे भी करोगे, नौ का क्यूब करोगे आपके पास कितना आया, सात सौ उनतीस आया। अब नौ का तीन गुना आपको माइनस करना है ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ से ट्वेंटी सेवन माइनस करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, सात सौ दो मिल जाएगा। तो इसका आंसर क्या है, फर्स्ट ऑप्शन है। तो हमेशा ऐसा नहीं होगा कि आपको स्क्वायर क्यूब भी दिखा दिया होगा, उसके आसपास नंबर दिए होंगे, प्लस करके माइनस करके आप उस नंबर तक पहुँच पाओगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्या पैटर्न है। आपको क्या करना है, पहले का क्यूब करना है और इसी में पहले का तीन गुना आप माइनस करते हो तो आपको क्या मिल जाता है, सेकेंड नंबर मिल जाता है। तो आप इस तरीके से इसे देख सकते हो। तो इसका राइट आंसर क्या है, फर्स्ट ऑप्शन है। खुद से ज़रूर करोगे तो आपको और भी अपने तरीके से आप करोगे, नई लॉजिक भी आप देख सकते हो, अलग लॉजिक अलग तरीके से भी आप सोच सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब इसे देखो यहाँ पे क्या पैटर्न है। अब आप देखोगे 181 है और 10 है, ठीक है, 181 और यहाँ पे 10 है। अब मैं 10 से 181 पे जा, जाने की कोशिश करूँगा तो मैं ये सोच सकता हूँ कि अगर मैं 10 का स्क्वायर करूँ तो मेरे पास क्या मिलेगा, 100 मिलेगा, लेकिन चाहिए तो मुझे इक्यासी, लेकिन आप 81 देखते ही आप समझ जाओगे कि 81 भी 9 का स्क्वायर है। तो यहाँ पे पैटर्न क्या बन गया, अगर आप 10 का स्क्वायर प्लस 9 का स्क्वायर करते हो तो आपको क्या मिल जाता है, 181। सेम पैटर्न आप यहाँ लगाओगे, 12 का स्क्वायर प्लस 11 का स्क्वायर करोगे तो आप देखोगे 144 प्लस 121 आपको मिल जाएगा 265। तो सेम पैटर्न आपको यहाँ भी लगाना है। यहाँ पे क्या है, 11 का स्क्वायर प्लस 10 का स्क्वायर, तो आप देखोगे क्या आ जाएगा, 121 प्लस 100 आपका 221 आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, फोर्थ ऑप्शन होगा 221। ठीक है, समझ में आ गया क्या पैटर्न है। ये पैटर्न कई बार आए हुए हैं, अभी नहीं, कई बार ये पैटर्न यहाँ पे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे करें, आसान पैटर्न है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना, हम हमेशा स्क्वायर क्यूब मल्टीप्लाई के लिए सोचते हैं तो ये पैटर्न हम भूल जाते हैं और वहाँ पे क्वेश्चन एकदम से नहीं हो पाता है। तो आपको ध्यान में रखना है, इसमें कुछ ऐसा पैटर्न नहीं है, सिंपल सा गैप है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, आपको एक बार गैप जरूर देखना है। तो यहाँ पे आप देखोगे, अगर आप देखोगे तीन सौ सैंतालीस और छः सौ अड़सठ के बीच में क्या कितने का गैप है, अगर यहाँ पे आप देखोगे प्लस तीन सौ इक्कीस ऐड करते हो, आप देखोगे सात एक आठ चार दो छः तीन तीन छः, तो आपको मिल जाता है सेकेंड नंबर। सेम आप देखोगे 415 से 736 में आप प्लस 321 ऐड करते हो तो आपको ये नंबर मिलता है। यहाँ से आप प्लस 321 ऐड करोगे तो आप देखोगे चार एक पाँच आठ दो दस की जीरो हासिल एक तीन दो पाँच एक छः, तो 605 इसका आंसर आ जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे करो किस तरीके से आप करोगे। आप देखोगे यहाँ पे आपको 132 और 99 में सेम पैटर्न सोचना है, यहाँ से भी आपको सेम सोचना है, यहाँ भी आपको सेम सोचना है। यानी कि आप ये कह सकते हो पहले नंबर से सेकंड नंबर में कैसे जाना है आपको ये देखना है। अब आप देखो यहाँ पे आपको 99 चाहिए तो कहीं ना कहीं आप डिवाइड करके जा सकते हो, या आप यहाँ पे देख सकते हो फैक्टर भी कर सकते हो इसके, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ मुझे दिख रहा है, ये चौबीस इंटू थ्री, चौबीस तिया बहत्तर होता है, और ये आपका चौबीस इंटू चार चौबीस चक्को छियानबे होता है, ठीक है। तो आप कह सकते हो तीन और चार के यहाँ पे मल्टीपल है और ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर। इसी तरीके से अगर मैं इसे तीन से देखूँ तो ये आपका थर्टी थ्री इंटू थ्री है और इसे आप देखोगे ये आपका थर्टी थ्री इंटू फोर है। तो सेम आप यहाँ पे देखोगे फोर से चार दूनी आठ और आपका यहाँ पे कितना हो जाएगा, तीन चार अट्ठा बत्तीस, अट्ठाईस इंटू चार हो जाएगा और ये अट्ठाईस इंटू तीन होगा तो यहाँ पे कितना आएगा, अट्ठाईस इंटू तीन कितना होगा, तीन अट्ठे चौबीस की चार, अट्ठाईस तीन चौरासी। फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से भी आप बोल सकते हो, यहाँ पे ये भी बोल सकते हो कि ये आपका तीन और चार के मल्टीपल हैं, तीन तीन से ये तीन से डिवाइड हो रहा है चार से, तो ये ऑप्शन भी जो होगा वो तीन से ही होगा। तो यहाँ पे पहला आठ चार बारह ये तीन से डिवाइड है, लेकिन एक ऑप्शन और है ये पंद्रह, तो यहाँ पे इस तरीके से आप इसे नहीं कर सकते हो क्योंकि दो ऑप्शन आ रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, 84 होगा। या आप ऐसे भी बोल सकते हो, सेम बात यही है जो हमने यहाँ किया है, कई लोग ऐसे भी बोल सकते हैं 132 को यहाँ पे चार से डिवाइड करोगे तो आपको कितना मिलेगा, 33 मिलेगा। इसे तीन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको सेकंड नंबर मिल जाएगा। पैटर्न क्या हो गया, पहले नंबर को चार से डिवाइड किया और इसे तीन से मल्टीप्लाई किया तो हमें क्या मिल गया, सेकंड नंबर मिल गया। इस तरीके से भी आप इसे बोल सकते हो, लेकिन ये आपको सीधे यहाँ पे दिख रहा होगा, ये भी आपको देखना है, इसलिए मैंने आपको बताया फैक्टर करके देखना है तो आपको समझ में आ जाएगा क्या पैटर्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखो, देखो अट्ठारह से तीन सौ तैंतीस है, बाईस से चार सौ पचानबे है। अब मैंने आपको बताया कि आपको बड़े नंबर पे जाना है तो स्क्वायर क्यूब के बारे में हमेशा सोचना है, मल्टीप्लाई करके भी जा सकते हो। अब यहाँ पे 333 है तो मुझे पता है 18 का स्क्वायर कितना होता है, 18 का स्क्वायर होता है 324, लेकिन मुझे 333 चाहिए तो यहाँ पे मुझे कितना चाहिए, 9 चाहिए, तब मुझे 333 मिलेगा। अब ये 9 क्या हो सकता है, ये फिक्स नंबर भी हो सकता है। आप ये भी बोलेंगे कि ये क्या हो सकता है, पहले नंबर का हाफ भी हो सकता है, ठीक है, पहले नंबर का हाफ हो सकता है। सेम पैटर्न आप यहाँ लगाओगे, 22 का स्क्वायर कितना होता है, 22 का स्क्वायर होता है आपका चार सौ चौरासी। अब चार सौ चौरासी में 9 ऐड करोगे तो चार सौ पचानबे नहीं मिलेगा, तो इसका मतलब ये पैटर्न है, पहले का हाफ करोगे, 22 का हाफ करोगे, यहाँ पे 11 ऐड करोगे तो आपको चार सौ पचानबे मिल जाएगा। तो सेम पैटर्न आप यहाँ पे लगाओगे, 14 का स्क्वायर आपके पास 196 होता है, 196 में 14 का हाफ ऐड करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा, यहाँ पे 203 मिल जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है, फर्स्ट ऑप्शन है। पैटर्न क्या है, पहले नंबर का स्क्वायर प्लस पहले नंबर का हाफ ऐड कर दो तो आपको सेकंड नंबर मिल जा रहा है, ये आप कह सकते हो जो जनरल पैटर्न है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे देखो, ये तो आसान ही है, यहाँ पे दो का क्यूब प्लस दो दस है, ठीक है, ये पहले वाले में। और यहाँ आप देखोगे चार का क्यूब प्लस चार का क्यूब चौंसठ प्लस दो सिक्सटी सिक्स, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, नौ का क्यूब प्लस दो सात सौ इकतीस, जो कि आपका ऑप्शन फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे देखो यहाँ पे क्या होगा, नौ सौ अट्ठासी, एक सौ बयानबे, छियानबे, सिक्सटी, एट्टी फोर। यहाँ पे आप देख सकते हो क्या होगा पैटर्न। अगर मैं यहाँ देखूँ कि ये तो चार से डिवाइड है, ये भी चार से डिवाइड है, ये भी चार से डिवाइड है और ये भी आपका चार से डिवाइड है। लास्ट के दो नंबर को आप चार से डिवाइड करके देख सकते हो। और ये छियानबे भी चार से डिवाइड है, तो इसका मतलब यहाँ भी चार से डिवाइड होना चाहिए। तो ऑप्शन कौन सा है, ये ऑप्शन नहीं है चार से डिवाइड, ये भी नहीं है, और दो सौ तिरपन ये भी नहीं है, तो एक ही ऑप्शन है दो सौ बीस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो सौ बीस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका क्या है, आप ये भी बोल सकते हो चार के क्या है, ये मल्टीपल हैं, चार के मल्टीपल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये देखो आसान क्वेश्चन है, स्क्वायर के आसपास है, ध्यान में रखना। ये देखो बारह का स्क्वायर प्लस वन है, तेरह का स्क्वायर प्लस वन है, सेम आप देखोगे ये आपका इक्कीस का स्क्वायर प्लस वन है और ये आपका बाईस का स्क्वायर प्लस वन है और यहाँ पे ये सत्रह का स्क्वायर प्लस वन है, तो ये आपका क्या हो जाएगा अट्ठारह का स्क्वायर प्लस वन, यानी कि तीन सौ पच्चीस होगा, जो कि आपका थर्ड ऑप्शन है। ठीक है, सिंपल पैटर्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 52 का 5 है, 6 का आपको बताना है, 7 का 100 है। अब ये कैसे आ सकता है, आप देखोगे 5 से आपको बावन पे जाना है, 5 से आपको बावन पे जाना है, तो आप स्क्वायर करके सोच सकते हो। तो यहाँ पे पैटर्न क्या हो सकता है, अगर मैं स्क्वायर से सोचूंगा तो मैं क्या करूँगा, 5 का स्क्वायर किया 25 आया, अब मुझे बावन चाहिए तो मैं ये बोल लूँगा पच्चीस दूनी पचास प्लस दो बावन आ जाएगा, इस तरीके से कर सकता हूँ। सेम हंड्रेड और सेवन के साथ भी सेम पैटर्न लगाऊंगा, मैं ये कहूँगा सात का स्क्वायर किया फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन का आपका डबल किया अट्ठानबे प्लस दो ऐड किया तो मुझे क्या मिल गया, हंड्रेड मिल गया। तो सेम पैटर्न यहाँ पे लगाऊंगा, छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस का डबल करूँगा आपका कितना आएगा बहत्तर, बहत्तर में दो ऐड करूँगा तो सेवेंटी फोर इसका राइट आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया, इस तरीके से आप कर सकते हो। या आप ये भी बोल सकते हो, कई लोग अलग तरीके से भी सोच सकते हो। उन्होंने कहा पाँच का स्क्वायर किया पच्चीस, पच्चीस में एक जोड़ दिया छब्बीस आया, छब्बीस का डबल कर दिया बावन आ गया, इस तरीके से बोल सकते हो। सात का स्क्वायर किया फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन पे एक जोड़ दिया पचास, इसका डबल किया तो मेरे पास हंड्रेड आ गया। तो सेम यहाँ पे आप करोगे छः का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस में एक जोड़ दिया सैंतीस, सैंतीस का डबल करोगे तो आपके पास सेवेंटी फोर आ जाएगा। आप ऐसे भी सोच सकते हो और भी कई तरीके हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है, सेकेंड ऑप्शन है सेवेंटी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो यहाँ पे, नेक्स्ट में देखोगे यहाँ पे क्या है, 120 और 126 में छः का गैप है, यहाँ पे आठ का गैप है, तो गैप तो नहीं है। अगर मैं इनके फैक्टर करके देखूँ तो ये आपका कितना होता है, चौसत्ते अट्ठानबे होता है, और ये आपका कितना होता है, पंद्रह छक्के नब्बे। तो ये बोल सकता हूँ चौदह और पंद्रह का यहाँ पे आपका क्या है, ये आपके मल्टीपल हैं, ये बोल सकता हूँ, या छः और सात के। इसे मैं देखूँगा तो ये कितना होता है, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस होता है, और ये आपका चौदह नम्मा एक सौ छब्बीस होता है। ठीक है, तो इसी तरीके से ये आपका पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया। और यहाँ ये भी देख सकता हूँ, ये देखो यहाँ आठ से किया है, यहाँ नौ से, और यहाँ छः से, यहाँ सात से, तो एक ज़्यादा से, तो ये आपका कितना हो जाएगा, चौदह चक्को छप्पन हो जाएगा। ठीक है, पंद्रह और चौदह का है तो ये आपका चौदह चक्को छप्पन होगा। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा, फोर्थ ऑप्शन।
56। तो समझ में आ गया किस तरीके से आपने यहाँ पे किया। तो आप बोल सकते हो कि ये 14 और 15 का मल्टीपल है। इसी तरीके से ऑप्शन भी देखोगे तो आपको ऑप्शन से भी आप कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सेवन का 83 है, 13 का बताना है, 17 का 363। अब सेवन का 83 है, मुझे पता है कि 9 के स्क्वायर के आसपास है, तो मैं अब सोचूंगा कि 9 का स्क्वायर कैसे आएगा। यहाँ पे आप देखोगे सेवन एट्टी थ्री लिखा है, तो मैं ये कर सकता हूँ सेवन में मैं दो ऐड करता हूँ तो मेरे पास नाइन आता है, नाइन का स्क्वायर मैं करूँगा eighty one, eighty one plus two eighty three है। सेम यहाँ पे करूँगा, सत्रह पे दो ऐड करूँगा तो मेरे पास उन्नीस आएगा, उन्नीस का स्क्वायर कितना होता है तीन सौ इकसठ होता है, तीन सौ इकसठ प्लस दो तीन सौ तिरसठ है, तो सेम यहाँ पे आ जाएगा। तेरह में दो ऐड करूँगा पंद्रह आएगा, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस में दो ऐड करूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा दो सौ सत्ताईस, तो इसका राइट आंसर फर्स्ट ऑप्शन होगा। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अब देखो छप्पन का छः सौ सोलह है, सेवेंटी नाइन का बारह सौ चौंसठ है। अब यहाँ पे नंबर छोटा है और यहाँ बड़ा है, तो कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई आप करके देख सकते हो, मल्टीप्लाई यहाँ पे हो सकता है, डिवाइड करके आप देख सकते हो, हो सकता है कि पूरी पूरी बार डिवाइड हो रहा हो या मल्टीप्लाई करके डायरेक्ट आपको नंबर मिल जाए या नंबर के नज़दीक आप जाओगे। अब देखो अगर मैं छप्पन से छः सौ सोलह जाता हूँ, छप्पन से छः सौ सोलह, छप्पन से छः सौ सोलह कैसे जाऊँगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई करके देखूँगा। अगर मैं 10 से मल्टीप्लाई करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, यहाँ पे 560 मिलेगा, तो 10 से कम से तो मैं मल्टीप्लाई नहीं करूँगा, तो आगे 11 से मल्टीप्लाई करूँगा। 11 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो आप देखोगे 11 से मल्टीप्लाई करने में ग्यारह छक्का छियासठ, छः आपका छः, ग्यारह पंचे पचपन और छः इकसठ, तो इलेवन छप्पन को 11 से मल्टीप्लाई किया 616 आ गया। तो सेम में ये 11 क्या हो सकता है, ये फिक्स नंबर भी हो सकता है, या फिर अगर फिक्स नंबर नहीं होगा तो फिर कुछ और होगा, और क्या होगा इन्हीं नंबर को देखते हुए आपने सोचना है। अब आप देखोगे 79 से अगर आपको बारह सौ चौंसठ चाहिए तो यहाँ पे आप क्या करोगे, कितने से मल्टीप्लाई करोगे, 10 से करोगे, 790 मिलेगा। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे सीधे मल्टीप्लाई करना है तो आप यहाँ पे किससे करोगे, जिससे आपका यहाँ पे चार यूनिट डिजिट आ जाए। तो आप देखोगे इसे अगर आप 16 से मल्टीप्लाई करते हो तो 16 नम्मा एक सौ चौवालीस चार आपका 14, 16 सत्ते आपका कितना होता है, सोलह, सोलह, सोलह सत्ते एक सौ बारह, एक सौ बारह और आपका 14 कितना हो जाएगा, 126 हो जाएगा। ठीक है, तो 16 है। अब ये यहाँ तो 11 से क्या, यहाँ 16 से क्या, तो ये कैसे आया, आप देखोगे 11 कैसे आया, ये आपका 5 और 6 का सम है, और ये 16 कैसे आया, ये 7 और 9 का सम है। तो सेम इसी तरीके से यहाँ पे 45 को किससे मल्टीप्लाई करोगे, चार प्लस पाँच के सम से, यानी कि 9 से मल्टीप्लाई करोगे, 45 नम्मा कितना होता है, नौ पंचे पैंतालीस, एक ही ऑप्शन है 405, तो इसका राइट आंसर आपका क्या आ जाएगा, 405, फोर्थ ऑप्शन। या आप ये भी बोल सकते हो कि दूसरा नंबर जो है वो पहले नंबर से पूरी बार डिविजिबल है, और इसी तरह 616 जो है 56 से है, तो ऑप्शन में एक ही ऑप्शन होगा, तो आप इस तरीके से भी बोल सकते हो। ठीक है, समझ में आया कैसे किया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
नेक्स्ट है, इसे करो, ये भी सिंपल आपको दिख रहा होगा स्क्वायर के नज़दीक में, ठीक है। मैंने आपको बताया स्क्वायर डायरेक्ट दिया नहीं होगा, आपको देखना होगा। तो यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे 143 जो है ये आपका क्या है, ये 12 का स्क्वायर माइनस वन है, 170 13 का स्क्वायर प्लस वन है, ये आपका चार सौ तिरासी जो है, चार सौ तिरासी आपका 22 का स्क्वायर प्लस माइनस वन है, और ये आप 22 का स्क्वायर माइनस वन है, और ये आपका 23 का स्क्वायर प्लस वन है। तो सेम 16 का स्क्वायर माइनस वन, ये 17 का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा, टू एट्टी यहाँ पे आ जाएगा, जो कि आपका कौन सा ऑप्शन है, टू एट्टी, सत्रह का टू एट्टी है, सॉरी टू नाइन्टी आएगा ना, सत्रह का स्क्वायर टू एट्टी नाइन होता है, प्लस वन करेंगे टू नाइन्टी आ जाएगा। तो आपका सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसे करो, आप देखोगे कि छः का दो सौ बावन है, छः का दो सौ बावन है तो कहीं ना कहीं आपको क्यूब करना होगा क्योंकि 216 होता है। अब देखो यहाँ पे क्या पैटर्न होगा, अगर आप छः का क्यूब करते हो 216, अब 216 से दो सौ बावन चाहिए तो 36 और ऐड करना है, 36 क्या होता है, स्क्वायर होता है, तो छः का स्क्वायर, तो आप यहाँ पे बोल सकते हो 216 प्लस आपने कितना ऐड किया, 36 ऐड किया, तो आपको क्या मिल गया, दो सौ बावन मिल गया। सेम आप यहाँ करोगे नौ का क्यूब प्लस नौ का स्क्वायर, नौ का क्यूब कितना होता है, सात सौ उनतीस होता है, इसमें नौ का स्क्वायर इक्यासी ऐड करोगे तो आपको आठ सौ दस मिल जाएगा। सेम आप यहाँ करोगे चार का क्यूब प्लस चार का स्क्वायर, तो चार का क्यूब सिक्सटी फोर होता है, इसमें सोलह ऐड करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, अस्सी मिल जाएगा। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, थर्ड ऑप्शन होगा अस्सी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इक्यानबे का छः है, वन सिक्सटी नाइन का एट है, ये तो आपका स्क्वायर है आपका तेरह का, लेकिन इक्यानबे नहीं है, तो ये स्क्वायर वाला फंडा तो नहीं है यहाँ पे। और क्या हो सकता है, अगर हम नंबर के नज़दीक जाएँ, ठीक है, डायरेक्ट इक्यानबे तो हमें नहीं मिलेगा, अगर पंद्रह छक्का नब्बे तो आपका एक बच रहा है आपका शेष, और यहाँ पे आठ से जाएँ तो आठ दूनी सोलह, आठ एकम आठ, तो यहाँ भी एक बच रहा है। हाँ ये आप देख सकते हो, अगर आप इक्यानबे को छः से डिवाइड करते हो तो आप पंद्रह बार जाएगा तो एक रिमाइंडर बच रहा है। सेम चीज़ आप यहाँ देखो, वन सिक्सटी नाइन को आठ से डिवाइड कर रहे हो तो आठ दूनी सोलह, आठ एकम आठ, इक्कीस बार जाएगा तो यहाँ भी एक रिमाइंडर बच रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या होगा आप देख सकते हो, ऑप्शन में अगर आप यहाँ से ऑप्शन लोगे वन ट्वेंटी सेवन पहला होगा, इसे आप सात से डिवाइड करोगे तो सात एकम सात आपका सत्तावन होगा, सात अट्ठा छप्पन, एक रिमाइंडर बच रहा है, तो तीनों में एक है, तो इसका राइट आंसर फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा। और कोई ऑप्शन में एक नहीं बचेगा, इसमें नहीं बचेगा, ये तो डायरेक्ट आपके कट जाएंगे, इसमें भी नहीं बचेगा, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, फर्स्ट ऑप्शन होगा। और भी चीज़ आप देख सकते हो, ठीक है, मल्टीप्लाई करके नज़दीक जाके उसमें कुछ ऐड या माइनस करके भी आप जा सकते हो, वो पैटर्न भी आप देख सकते हो। तो आपको खुद से ज़रूर करने हैं सारे क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तेईस का दो सौ तिरपन है, छप्पन का आपको बताना है, पैंतालीस का चार सौ पचानबे है। अगर तेईस का दो सौ तिरपन है, डायरेक्ट मैं डिवाइड करके देखूं तेईस एकम तेईस पूरी बार डिवाइड हो रहा है, ठीक है। या मैं ये बोलूँ कि ये कितनी बार कितना इलेवन से मल्टीप्लाई करें तो दो सौ तिरपन मिल जा रहा है, या डिवाइड भी बोल सकता हूँ, जीरो रिमाइंडर आ रहा है ये भी बोल सकता हूँ, पूरी पूरी बार डिवाइड हो रहा है। इसी प्रकार पैंतालीस को भी मैं इलेवन से मल्टीप्लाई करूँगा, आप देखोगे ग्यारह पंचे पचपन और आपका पाँच ग्यारह चक्को चौवालीस और पाँच उनपचास, तो यहाँ भी आप सेम इलेवन से मल्टीप्लाई करूँगा और एक ही ऑप्शन है इलेवन जिसके लास्ट में छः आ रहा है, छः सौ सोलह इसका राइट आंसर हो जाएगा। मल्टीप्लाई करके देखोगे छः सौ सोलह आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सोलह का छत्तीस है, उन्नीस का बयालीस, तो ये तो दो स्क्वायर है लेकिन यहाँ स्क्वायर नहीं है, तो आप मल्टीप्लाई करके जा सकते हो। मल्टीप्लाई करके कैसे जा सकते हो, मैं ये बोल सकता हूँ सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस प्लस दो छत्तीस हो गया, ठीक है, सॉरी बत्तीस प्लस चार छत्तीस हो गया। इसी तरीके से यहाँ पे उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस प्लस चार बयालीस हो गया, आसान है। इसी तरह बारह दूनी चौबीस, चौबीस प्लस चार कितना हो जाएगा अट्ठाईस, तो इसका राइट आंसर अट्ठाईस आएगा। या आप ऐसे भी बोल देंगे कई लोग, उन्होंने ये बोला सोलह में दो ऐड कर दिया, सोलह दो अट्ठारह, फिर दो से मल्टीप्लाई कर दिया छत्तीस आ गया। तो सेम आपका बारह में दो ऐड किया चौदह, चौदह को दो से मल्टीप्लाई कर दिया अट्ठाईस आ गया, ऐसे बोल लो। उन्नीस पे दो ऐड किया तो इक्कीस, इक्कीस दूनी बयालीस आ गया, ऐसे भी बोल लो, क्योंकि आपने देखा बयालीस है, इसे इक्कीस दूनी बयालीस लिख सकते हैं, तो आप सोचोगे इक्कीस कहाँ से आएगा, तो ऐसे आ सकता है, या नंबर के नज़दीक जाके कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पच्चीस का पाँच है, दस का आपको बताना है, बीस का सोलह सौ है। यहाँ पे देखो पाँच का स्क्वायर है, लेकिन यहाँ तो नहीं है स्क्वायर, ये क्या चीज़ है। यहाँ पे अगर हम स्क्वायर से जाके देखते हैं तो ये तो आपका पाँच का स्क्वायर पच्चीस आ जाएगा, लेकिन यहाँ नहीं आएगा। अगर हम बीस का स्क्वायर करें तो आप बीस का स्क्वायर करोगे तो आपको चार सौ मिलेगा। अब आपको सोलह सौ चाहिए तो आप क्या करोगे, इसे किससे मल्टीप्लाई करोगे, चार से मल्टीप्लाई करोगे। चार से मल्टीप्लाई किया तो सोलह सौ मिल गया। अब आप ये सोच सकते हो कि ये चार कैसे आया होगा, ठीक है। यहाँ पे ये पैटर्न सोचो कि ये चार कैसे आया होगा, और सोचना कहाँ से, यही आपके सामने नंबर दिखे हुए हैं, इन्हीं नंबरों से सोचना। अगर आप इसे कर रहे हो तो इस नंबर से सोचो कि ये चार कैसे आ सकता है। अगर मैं यहाँ पे पहले नंबर को बीस को पाँच से डिवाइड कर दूँ तो चार आ जाएगा, पाँच चक्को बीस, तो ये पैटर्न क्या बन जाएगा, फर्स्ट नंबर सेकेंड नंबर का स्क्वायर, सेकेंड नंबर का स्क्वायर, ठीक है, सेकेंड नंबर का स्क्वायर किया, ठीक है, जो भी आपका आया उसे मल्टीप्लाई किया किससे, सेकेंड नंबर को इस तरीके से फाइव से डिवाइड करके, तो आपका क्या आ गया, फर्स्ट नंबर आ गया। पैटर्न समझ में आया, पैटर्न क्या है, आप देखो यही पैटर्न पहले वाले में लगाओगे, सेकेंड का स्क्वायर पच्चीस है और यहाँ पे पाँच को पाँच से डिवाइड कर दिया, एक आ दिया, तो आपके पास फर्स्ट नंबर पच्चीस आ गया। इस पैटर्न से इसे करो, क्या करना है, दस का स्क्वायर हंड्रेड आएगा इंटू दस को पाँच से डिवाइड कर दो तो सौ दूनी दो सौ आ जाएगा। पहला नंबर आपका दो सौ आ गया, तो इसका राइट आंसर फर्स्ट ऑप्शन होगा। समझ में आया पैटर्न, क्या पैटर्न है? तो ये पैटर्न भी आपको आगे मिल सकता है इसी तरीके से। तो आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, आपको सोचना है जब आप ये स्क्वायर करके कर रहे हो तो ये नंबर कहाँ से आ रहे हैं ये आपको सोचना है, ठीक है। इसमें आपको दिमाग लगाना हो सकता है ये नंबर यहाँ पे पहले नंबर का हाफ भी हो सकता है। कई बार हमने किया भी है कि वो कभी हाफ होता है, कभी आपका वन थर्ड होता है। तो यहाँ पे आपको सोचना है कि वो नंबर कैसे आया। तो इस तरीके से आप इसे कर सकते हो। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, दो सौ होगा, ठीक है। और भी पहले खुद से ज़रूर करना, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ खुद से आप करोगे तो आप कुछ नया भी सोच सकते हो, इससे अच्छा भी सोच सकते हो। खुद से करोगे और आपसे क्वेश्चन होगा तो अलग कॉन्फिडेंस आएगा और अलग मज़ा ही आएगा आपको करने में। तो खुद से ज़रूर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब मैं ये क्वेश्चन कर रहा हूँ तो मुझे अभी ये आ रहा है, आप करोगे तो आपको अलग पैटर्न से आप सोचोगे, अलग तरीके से सोचोगे। दस लोग करेंगे तो दस तरीके से सोचेंगे, हज़ार लोग खुद से करेंगे हज़ार तरीके से सोचेंगे। कहीं ना कहीं अगर सारे तरीकों को मिलाएंगे तो कुछ बेस्ट भी मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखो बारह का एक सौ चौवन है, तो बारह का है तो हम स्क्वायर से जाएंगे क्योंकि नंबर बड़ा है और नंबर के नज़दीक जाना है। तो हम कहेंगे बारह का स्क्वायर वन फोर्टी फोर होता है, एक सौ चौवन चाहिए तो दस ऐड कर देंगे, एक सौ चौवन मिल जाएगा। सेम यहाँ पे देखो बत्तीस का स्क्वायर करोगे, अब बत्तीस का स्क्वायर आपको याद होना चाहिए, बत्तीस का स्क्वायर दस सौ चौबीस होता है, दस सौ चौबीस में दस ऐड करेंगे तो आपके पास दस सौ चौंतीस आ जाएगा। सेम आप यहाँ पे करोगे, ठीक है, स्क्वायर करके यूनिट डिजिट देख के भी आप कर सकते हो अगर आपको पैटर्न यहाँ समझ में आ जाएगा। तो बीस का स्क्वायर करोगे तो चार सौ आ गया, चार सौ में दस ऐड करोगे चार सौ दस आएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 596 का 461 है। अब आप देख रहे हो कि गैप वाला, जिसमें हम गैप देख रहे हैं उसमें आपको आइडिया लग रहा होगा नंबर एकदम दोनों बड़े बड़े दिए हैं, जिससे हम इसमें गैप के बारे में एकदम सोचे ना। तो यहाँ भी आप देखोगे एक बार आपको गैप जरूर देखना है, दोनों क्वेश्चन देखना है जिसमें हमने गैप देखा सेम तरीके से हैं आपके। 596 से 461 के बीच में आप गैप देखोगे तो कितना है, छः में से एक गया पाँच, नौ में से छः गया तीन, पाँच में से चार एक गया माइनस वन थर्टी फाइव। यहाँ से आप देखोगे सात सौ चौवन से छः सौ उन्नीस गया, तो यहाँ भी आप देखोगे माइनस वन थर्टी फाइव किया तो आपको छः सौ उन्नीस मिलेगा। तो यहाँ से माइनस वन थर्टी फाइव करोगे तो आपको कितना मिलेगा, नौ में से पाँच चार, एक ही ऑप्शन है, छः सौ चौरासी इसका आंसर हो जाएगा। तो छः सौ चौरासी इसका राइट आंसर है, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 53 का 2115 है, 69 का बताना है, 64 का 4224 है। अब देखो नंबर कितना बड़ा है, ठीक है, 64 का 4224 है, तो कहीं ना कहीं मल्टीप्लाई हो सकता है। अब मल्टीप्लाई किससे होगा आप सोचो, अगर 64 का स्क्वायर करके भी आप देख सकते हो, मल्टीप्लाई करके भी आप देख सकते हो, ठीक है। अगर 60 बार जाएगा तो ये आपका कितना हो जाएगा, छः चौको चौबीस, चार और फिर छः छक्का छत्तीस, तो सिक्सटी में तो कम, सिक्सटी में तो कम आएगा। और मल्टीप्लाई करके देखते हैं, सिक्सटी फोर का स्क्वायर भी आप करके देख सकते हो, स्क्वायर करके देख लेते हैं एक बार। अगर हम सिक्सटी फोर का स्क्वायर करते हैं तो सिक्सटी फोर का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटी फोर का स्क्वायर होता है आपका चौबीस का आपका छियानबे, ठीक है। तो ये आपका चौदह वन नाइन्टी सिक्स, तो आपका नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। चौदह पच्चीस और चौदह आपका कितना होता है, पच्चीस और चौदह आपका कितना होता है, पच्चीस और चौदह आपका होता है उनचालीस और एक चालीस, तो चालीस छियानबे आ गया। चालीस छियानबे तो हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए यहाँ पे दो सौ चौबीस। तो कितना और चाहिए हम देखेंगे, हमें यहाँ पे चाहिए वन ट्वेंटी एट और चाहिए, यानी कि चौंसठ का दुगना, चौंसठ का दुगना चाहिए। तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा कितना, चालीस बयालीस चौबीस। तो हम ये बोल सकते हैं पहले नंबर का स्क्वायर और इसी का दुगना ऐड करें तो हमें ये मिल जा रहा है, इस तरीके से बोल सकते हैं, ठीक है। ये इसका मतलब पूरी बार डिवाइड भी हो जाएगा। अगर हम डिवाइड करके देखें तो ये 64 में तो हमें नहीं मिल रहा है, 65 में नहीं मिलेगा क्योंकि पाँच चक्को बीस, छः चक्को चौबीस। हाँ, 64 को अगर हम 66 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें बयालीस चौबीस मिल जाएगा, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई कैसे कर सकते हो, ये मल्टीप्लाई वही है स्क्वायर करके। आप देखोगे इसे हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम लिख सकते हैं सिक्सटी फाइव माइनस वन और इसे हम लिख सकते हैं सिक्सटी फाइव प्लस वन। ये कितनी जल्दी करोगे ये आपको देखना है। तो ये आपका ए माइनस बी हो जाएगा, ए प्लस बी, तो A minus B A, A plus B क्या होता है, A square minus B square. अब यहाँ पे ए का स्क्वायर करना आसान है क्योंकि 65 का स्क्वायर क्या होता है, लास्ट में 25, 5 का और छः सत्ते बयालीस, बयालीस पच्चीस में से एक का स्क्वायर कम किया तो आपको बयालीस चौबीस मिल गया। हाँ, ये कर सकते हो, ये नज़दीक है, ऐसे भी कर सकते हो, ये पैटर्न भी हो सकता है स्क्वायर करके भी, और ये भी कर सकते हो। तो सेम यहाँ पे हम 53 को इससे दो ज़्यादा से मल्टीप्लाई कर रहे हैं 55 से, तो हमें क्या मिल रहा है, 2115 मिलता है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो इसी तरीके से करना, ठीक है। जैसे हमने यहाँ किया इस तरीके से मल्टीप्लाई करोगे पाँच या पंद्रह या पचास प्लस पाँच करके भी कर सकते हो, जैसे आपको अच्छा लगे। तो सेम यहाँ पे करेंगे, 69 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, इससे दो ज़्यादा 71 से, तो यहाँ पे 9 आना चाहिए, लास्ट यूनिट डिजिट एक ही ऑप्शन है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। या आप ऐसे कर लेना, 69 का स्क्वायर करना, जो भी आएगा उसमें 69 का डबल ऐड कर देना, तो आपको क्या मिल जाएगा, 4899, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हो, समझ में आ गया। तो यूनिट डिजिट से भी आप यहाँ पे कर सकते हो। अगर आपने यहाँ मेहनत कर ली ना, 64 का स्क्वायर निकाल के इस तरीके से कर लिया, तो बाकी में आप यूनिट डिजिट से करके देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नब्बे का सात सौ उनतीस है, बारह का सत्ताईस है, तो क्यूब दिख रहे हैं मुझे, ये आपका नौ का क्यूब है। अब ये नौ कैसे आएगा, नब्बे से सोचना है आप नौ कैसे आएगा, तो आप अगर नौ नब्बे का नौ प्लस जीरो का डिजिट सम करो, इसका क्यूब कर दो तो आपको सात सौ उनतीस मिल जाएगा। सेम आप यहाँ पे देखोगे बारह में वन प्लस टू का सम करो तीन आएगा, तीन का क्यूब सत्ताईस दिया है तो यहाँ पे बयालीस में आप कर सकते हो, चार प्लस दो का सम करोगे छः, छः का क्यूब आपका कितना क्या होता है दो सौ सोलह। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आएगा, फोर्थ ऑप्शन दो सौ सोलह। तो आप देख रहे होगे यहाँ पे आपको सारे पैटर्न दिख रहे होंगे, कहीं पे स्क्वायर कर रहे हैं, कहीं पे क्यूब कर रहे हैं, कहीं पे गैप देख रहे हैं, कहीं पे डिजिटल सम कर रहे हैं, कहीं पे डिवाइड कर रहे हैं। तो अच्छे क्वेश्चंस हैं सारे, तो आपको ये सारे पैटर्न ध्यान में रखने हैं, ठीक है। तो हो सकता है कहीं पर अभी माइनस हो रहा है तो कहीं प्लस भी हो सकता है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसे देखो तीन सौ छप्पन का एक हज़ार नौ है, एक सौ अठहत्तर का वन जीरो फोर नाइन है। ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसे आप देख लो, ठीक है। इसको पैटर्न को भी ध्यान में रख लेना एक बार, पैटर्न क्या है यहाँ पे, ठीक है। तीन सौ छप्पन का एक हज़ार नौ है, यहाँ पे आप देखोगे तीन सौ छप्पन में अगर आप एक हज़ार नौ पे जाओगे तो यहाँ पे एक हज़ार नौ पे जाने में आपको कितना ऐड करना है, आप देखो यहाँ पे ऐड करके देखो तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा सिक्स फाइव थ्री। अगर आप सिक्स फाइव थ्री ऐड करते हो इसमें तो आप देखोगे छः तीन नौ पाँच पाँच दस की जीरो हासिल एक छः चार दस, सिक्स फाइव थ्री ऐड किया तो वन जीरो जीरो नाइन आया। सेम आप देखोगे वन सेवेंटी एट से आपको दस उनपचास चाहिए तो यहाँ पे आप कितना गैप देखोगे, यहाँ पे अगर आप एट सेवन वन ऐड करोगे तो आपको कितना मिल जाएगा वन जीरो फोर नाइन। अब ये six five three eight seven one क्या है, ये इसी का रिवर्स है। आप देखो इसका रिवर्स सिक्स फाइव थ्री ऐड किया वन जीरो नाइन मिला, इसका रिवर्स एट सेवन वन ऐड किया तो वन जीरो फोर नाइन मिला। समझ में आया क्या है, ठीक है। आप देख सकते हो आठ एक नौ सात सात चौदह की चार आठ एक नौ एक दस। तो सेम टू एट्टी थ्री का रिवर्स ऐड करेंगे यहाँ पे कितना थ्री एट टू, तो आप देखोगे तीन दो पाँच आठ आठ सोलह की छः हासिल एक तीन दो पाँच एक छः छः सौ पैंसठ इसका आंसर आएगा, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। समझ में आ गया क्या है इसका राइट आंसर। तो इसे आप ध्यान में रखना, इम्पोर्टेंट करके ये पैटर्न भी आपका पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है पाँच का पंद्रह, पाँच या पंद्रह, लेकिन अट्ठारह का एक सौ इकहत्तर मल्टीपल नहीं होता है, तो पाँच से पंद्रह और कैसे आ सकता है, पाँच से पंद्रह चाहिए तो और कैसे आ सकता है पाँच से पंद्रह। अगर मैं पाँच को छः से मल्टीप्लाई करूँ, पाँच छक्का तीस, तीस का हाफ कर दूँ तो पंद्रह आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह मैं यहाँ पे अट्ठारह को इससे एक ज़्यादा उन्नीस से मल्टीप्लाई करूँ और मल्टीप्लाई करके दो से डिवाइड करूँ। अब आपने देखा मुझे मल्टीप्लाई करना है फिर दो से डिवाइड करना है, तो आपको मल्टीप्लाई मत करना, आप दो से डायरेक्ट यहाँ डिवाइड कर लेना, क्योंकि दो से तो हम मल्टीप्लाई करके भी डिवाइड कर रहे हैं, यहाँ डिवाइड करोगे तो थोड़ा आसान हो जाएगा। आप देखो दो नम अट्ठारह, उन्नीस नम्मा एक सौ इकहत्तर आ गया। तो सेम चीज़ यहाँ भी आप करोगे, तेरह को मल्टीप्लाई करोगे चौदह से, अब मल्टीप्लाई मत करना, सीधे दो से यहीं डिवाइड कर देना, दो सत्ते चौदह होता है, तेरह सत्ते इक्यानबे होता है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या आएगा, फर्स्ट ऑप्शन आएगा 91। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है दस का चार सौ है, छः का बहत्तर है। अगर मैं छः से बहत्तर कैसे लाऊंगा, छः का स्क्वायर करता हूँ छत्तीस आता है, छत्तीस दूनी बहत्तर आ जाता है, ठीक है। इस तरीके से अब माइनस में मल्टीप्लाई कर दूंगा माइनस वन से तो माइनस बहत्तर आ जाएगा, ठीक है, माइनस बहत्तर आ जाएगा तो माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया, इस तरीके से बोल दूंगा। तो सेम चीज़ अगर मैं दस का स्क्वायर करता हूँ तो दस का स्क्वायर तो हंड्रेड होता है और यहाँ मुझे चार से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तब चार सौ आएगा। अब आपको सोचना है कि यहाँ मैंने दो से किया, यहाँ चार से किया, ठीक है। अभी हम वन को भूल जाते हैं क्योंकि हमें पता है माइनस तो सीधे कैसे आ जाएगा, माइनस वन से मल्टीप्लाई करने में आ जाएगा। तो हम सीधे छत्तीस दूनी बहत्तर, ये आपका सेवेंटी टू आया और ये आपका फोर हंड्रेड आया। अब मैंने ये सोचना है कि मेरे पास ये दो और चार कैसे आया, ठीक है। अब ये सोचो कि ये दो और चार कैसे आएगा, ठीक है। और सोचना कहाँ से, छः और छः और दस से ही आपको सोचना है। तो ये दो कैसे आ सकता है, मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर मैं छः का छः में से चार कम करूँगा दो आ जाएगा, तो सेम पैटर्न में दस में से चार कर, कम करने में चार आएगा क्या, नहीं आएगा, छः आएगा, तो ये वाला तो नहीं होगा। और क्या हो सकता है, मैं ये भी बोल सकता हूँ कि छः के हाफ से एक कम है, ये दो जो है वो छः के हाफ से एक कम है, यानी कि छः का हाफ तीन हुआ, तीन से एक कम दो है। तो सेम आप देखोगे दस का हाफ कितना हुआ पाँच, पाँच से एक कम क्या है चार है, है ना, ये समझ में आया। तो सेम मैं यहाँ पे करूँ, चार का स्क्वायर करूँ सोलह, और चार का हाफ कितना होता है, चार का हाफ होता है दो, दो से एक कम से मैंने मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे एक से मल्टीप्लाई करूँगा तो सोलह आ जाएगा, और माइनस वन से कर लो सभी को मल्टीप्लाई तो माइनस आ जाएगा। इस तरीके से आप सोच सकते हो, ठीक है। ऐसे नहीं सोच रहे हो तो और तरीके भी हैं, और तरीके से सोचो, आप फैक्टर करके देखो और फिर पैटर्न सोचना क्या पैटर्न हो सकता है। अगर मैं छः से बहत्तर लाने की कोशिश करूँ, माइनस की अभी छोड़ दो, माइनस तो मल्टीप्लाई करके आ जाएगा, ठीक है। छः से बहत्तर और क्या हो सकता है, फैक्टर कर लो। मुझे पता है इसका फैक्टर क्या होता है, अट्ठारह छक्को बहत्तर होता है, ठीक है, अठारह छक्को बहत्तर होता है, ये भी फैक्टर होता है। अब मैं ये सोचूंगा कि अट्ठारह और चार कैसे आएगा, अठारह चार कहाँ से आएगा, यही नंबर से सोचना है। अब अट्ठारह कैसे आ सकता है, मैं ये बोलूँगा कि अगर मैं छः को तीन से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास एटीन आ जाता है। अब मुझे चार चाहिए तो चार कैसे आ सकता है, मैं ये बोलूँगा कि छः में से दो कम कर दूँ तो मुझे चार मिल जाता है, तो मुझे सेवेंटी टू मिल जाएगा। माइनस वन से मल्टीप्लाई करूँगा माइनस सेवेंटी टू हो जाएगा। ऐसे सोचा तो सेम मैं यहाँ भी करने की ट्राई करूँगा। मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, मैंने किया छः को तीन से मल्टीप्लाई। अब अगर मैं दस को तीन से मल्टीप्लाई करता हूँ तो तीस आता है, और तीस को फिर मैं कितने से कम, दो कम से मल्टीप्लाई करता हूँ, यानी कि आठ से, तो मुझे चार सौ नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब ये जो तीन है वो छः का हाफ है। तो इसी तरह दस के हाफ से मल्टीप्लाई करूँगा पाँच से, और यहाँ पे दस में से दो कम से मल्टीप्लाई कर दूंगा। आप देखो दस पंचे पचास, पचास और आठ कितना होता है, चार सौ होता है, और माइनस वन से करूँगा तो माइनस चार सौ आ जाएगा। तो सेम चार के साथ करूँगा, चार के साथ करूँगा, यहाँ पे चार के हाफ से मल्टीप्लाई करूँगा, चार दूनी आठ, और यहाँ पे चार में से दो कम, दो से मल्टीप्लाई करूँगा तो सोलह आ जाएगा। माइनस वन से सभी को मल्टीप्लाई कर दो तो बहत्तर ही आ जाएगा। तो आप ऐसे भी सोच सकते हो, ठीक है, मर्जी आपकी है कैसे आपने सोचना है। आप फैक्टर करो, फिर फैक्टर करके पैटर्न तो आपको ढूंढना ही पड़ेगा, पैटर्न क्या हो सकता है, और भी खुद करना, कहीं स्क्वायर से कुछ और भी आ सकता है। यहाँ पे डबल करके दस का डबल करके बीस का स्क्वायर चार सौ, लेकिन यहाँ पे छत्तीस का ऐसे होगा नहीं, तो और भी चीज़ आप यहाँ पे सोच सकते हो, ठीक है। दोनों तरीके से मैंने बता दिया, जो मेरे माइंड में अभी आए वो मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पंद्रह का साठ है, नौ का आपको बताना, दस का पैंतीस है। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, पंद्रह चक्को साठ है, लेकिन दस का मल्टीपल पैंतीस नहीं है, तो यहाँ पे और क्या हो सकता है, पंद्रह बारह पंचे साठ भी होता है, ठीक है। पंद्रह और साठ, पंद्रह और साठ में मैं कहूँगा कि बारह पंचे साठ भी होता है, ठीक है, ये भी तो होता है बारह पंचे साठ। अब ये बारह और पाँच कैसे आएगा, मैं ये बोल सकता हूँ कि पंद्रह में से मैंने तीन कम किया बारह आ गया, और उसे पाँच से मल्टीप्लाई कर दिया तो सिक्सटी आ गया, इस तरीके से बोल सकता हूँ, ठीक है। और सेम पैटर्न में यहाँ लगाऊंगा, दस में से तीन कम करूँगा तो मेरे पास सात आएगा, उसे पाँच से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो पैंतीस आ जाएगा। तो सेम पैटर्न यहाँ लगाऊंगा, नौ में से तीन कम किया छः आया, इसे पाँच से मल्टीप्लाई कर दिया छः पंचे तीस आ गया। तो आपका आंसर क्या होगा, छः पंचे तीस, फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया कैसे करना है, ठीक है। मैं आपको सारे जैसे माइंड में मैं कर सकता हूँ वैसे ही मैं आपको भी बता रहा हूँ, तो आपको भी देखना है, खुद से ज़रूर करना है। मैंने इतने सारे क्वेश्चन करवा दिए हैं एनालॉजी के, तो सभी प्रैक्टिस करो। कुछ पैटर्न नहीं मिलते, कुछ आपको कॉमन मिलने लग जाएंगे, कुछ नहीं मिलते उन्हें आप नोट कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 62 का 39 है, 78 का बताना है। तो 39 से 62 के बीच में 12 में से 9, 8 में से 7, 1, तो यहाँ पे पैटर्न गैप तो नहीं दिख रहा है। अगर मैं उनचालीस से बासठ की तरफ जाऊँ तो मैं मल्टीप्लाई करके जा सकता हूँ। मल्टीप्लाई करूँगा उनचालीस को दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मेरे पास 78 आता है। अब मुझे 62 चाहिए तो मैं 16 माइनस कर दूंगा, 8 में से 6 2, 7 में से 1 6, बासठ आ गया। सेम यहाँ पे करूँगा, सैंतीस का डबल करूँगा तो मेरे पास कितना आएगा, सैंतीस का डबल करूँगा तो मेरे पास 74 आएगा। यहाँ से 16 माइनस करूँगा तो 14 में से 6 आपका 8 होगा और आपका 6 में से 1 5 अट्ठावन आ गया। तो सेम पैटर्न मैं यहाँ पे करूँगा, अगर मैं 78 में 16 ऐड कर देता हूँ रिवर्स प्रोसेस जाके, या आप ऑप्शन से भी कर सकते हो। तो ऑप्शन से आप देखोगे अगर आप सैंतालीस का डबल करते हो, सैंतालीस का डबल करते हो तो आपके पास कितना आएगा, 94 आएगा। 94 से 16 माइनस करते हो तो आपको 78 मिल जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है, 47 है।
या आप रिवर्स में जाके 78 में 16 ऐड करना और फिर आप करोगे तब भी आपको समझ में आ जाएगा। तो ये आपके जो भी सारे क्वेश्चन थे, ये शायद मैं सोचा था आपको दूंगा करने के लिए, चलो आपने खुद किए होंगे मेरे साथ। तो ये जो सारे क्वेश्चन थे ये आपके SSC JE का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें पूछे हुए क्वेश्चन हैं सारे। तो आप सभी को खुद से ज़रूर करने, इसी तरीके के क्वेश्चन आपको आपके एग्ज़ाम में भी मिलेंगे, किसी शिफ्ट में अच्छा क्वेश्चन भी मिल सकते हैं। तो इसलिए आपको पैटर्न ध्यान में रखने और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, वीडियो को शेयर करें, ठीक है, चैनल को शेयर करें, टेलीग्राम को शेयर करें, टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए क्योंकि वहाँ पे मैं आपको जो भी चीज़ें होती हैं वो मैं वहाँ पे अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे लिंक भी आपको मिल जाते हैं, जो भी वीडियो अपलोड होती है अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आपको वहाँ से लिंक मिल जाएगा। तो इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं।